Hello friends, biology by M Nishad YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की प्रैक्टिस सेट में हमने शामिल किया है placentation in mammal से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आइए देखते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, yolk sac placenta is found in. Yolk sac placenta पाया जाता है। Option A Macropus and Didelphis, option B Rattus rattus, option C Parameles, option D Talpa. तो यॉल्क सैक जो प्लेसेंटा होता है वो पाया जाता है मैक्रोपस एंड डाइडेल्फिस पे। तो इस तरीके से इसमें सही होगा option number A Macropus and Didelphis. Next question है, yolk sac placenta is derive from. Yolk sac placenta उत्पन्न होते हैं किससे? ऑप्शन ए yolk sac and allantois, option B yolk sac and chorion, option C yolk sac and amnion और ऑप्शन डी है यॉल्क सैक ओनली। तो यॉल्क सैक जो प्लेसेंटा होता है वो यॉल्क सैक और कोरियन से उत्पन्न होता है। तो इसलिए इसमें सही होगा option number B yolk sac and chorion. Next question है, the type of placenta found in primates. Primates में किस प्रकार का प्लेसेंटा पाया जाता है? ऑप्शन है yolk sac placenta, option B है एलांटोइक प्लेसेंटा, ऑप्शन सी है एलांटोकोरियानिक प्लेसेंटा और ऑप्शन डी कोरियानिक प्लेसेंटा। तो प्राइमेट्स में जो प्लेसेंटा पाया जाता है वो पाया जाता है एलांटोकोरियानिक प्लेसेंटा। तो इसलिए इसमें सही होगा option number A allantochorionic placenta. Next question है, following is the complete set of placenta of non deciduous type. Means निम्नलिखित में से कौन सा सेट नॉन डेसिडुअस टाइप के प्लेसेंटा का है? ऑप्शन है diffuse cotyledonary zonary, option B diffuse discoidal intermediate, option C diffuse cotyledonary intermediate, option C diffuse D है डिफ्यूज जोनरी एंड डिस्कॉइडल। तो इनमें से नॉन डेसिडुअस जो प्लेसेंटा का सेट है वो है डिफ्यूज कॉटिलेडनरी एंड इंटरमीडिएट। तो इसलिए इसमें सही होगा option number C diffuse cotyledonary intermediate. ये तीनों जो है नॉन डेसिडुअस टाइप के प्लेसेंटा के टाइप्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cotyledonary placenta is found in. Cotyledonary placenta पाया जाता है। ऑप्शन है cow and camel, option B cow and deer, option C camel and giraffe, option D pig and horse. तो कॉटिलेडनरी जो प्लेसेंटा पाया जाता है वो पाया जाता है काउ एंड डियर में। तो इसलिए इसमें सही होगा option number B cow and deer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है contradeciduate placenta is characteristics of. Contradeciduate placenta ये किसका लक्षण है? ऑप्शन ए है एलिफेंट, ऑप्शन बी है tiger, option C bandicoot, option D है काऊ। तो कॉन्ट्राडेसिडुएट जो प्लासेंटा होता है ये पाया जाता है बैंडिकोट्स में, तो इसलिए इसमें सही होगा option number C bandicoots. Next question है मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को सुमेलित करिए। तो ऑप्शन ए है डिफ्यूज, मंकी दिया गया है, ऑप्शन बी जोनरी, इसमें पिग दिया गया है, ऑप्शन सी है मेटाडिस्कोइडल जिसमें कैमल दिया गया है, ऑप्शन डी है इंटरमीडिएट जिसमें कैट दिया गया है। तीन ए मैच नहीं है, इनको सुमेलित करना मीन्स मैच करना किसमें किस प्रकार का प्लासेंटा पाया जाता है। तो जो डिफ्यूज प्लासेंटा होता है ये पाया जाता है पिग में, तो डिफ्यूज प्लासेंटा पाया जाता है पिग में, मीन्स फॉर ए का सेकेंड। और जो जोनरी प्लासेंटा होता है ये पाया जाता है कैट में, जोनरी प्लासेंटा जो होता है ये पाया जाता है कैट में, तो बी का होगा फोर। और सी जो मेटाडिस्क्वाइडल होता है, मेटाडिस्क्वाइडल ये पाए जाते हैं मंकी में, और इंटरमीडिएट जो होता है ये पाया जाता है कैमल में। तो इस तरीके से ए का फोर, इसमें देखेंगे कॉलम में ए का फोर, सॉरी ए का टू, ए का टू दो में दिखाई दे रहा है, फर्स्ट में भी और ए में भी और सी में भी। और बी का फोर, बी का फोर मीन्स इसमें आ रहा है तो, और सी का फर्स्ट, सी का फर्स्ट और डी का थर्ड, तो इसलिए इसमें सही होगा option number C. Next question है all six barrier tissue are present in, सभी छह बैरियर टिश्यू पाए जाते हैं। ऑप्शन ए है endotheliochorial placenta, option B haemochorial placenta, option C epitheliochorial placenta, option D haemoendothelial placenta. तो जो सभी छह, छह सिक्स बैरियर जो होते हैं ये पाए जाते हैं एपिथेलियोकोरियल प्लासेंटा में, तो इसलिए इसमें सही होगा option number C epitheliochorial placenta. Next question है find the correct match from the following, means इनमें से कौन सही मैच है, सही मिला हुआ है। ऑप्शन है corpus luteum, जिसमें टेस्टोस्टेरोन दिया गया है, ऑप्शन बी है इंडोमेट्रियम जिसमें कार्पस ल्यूटियम दिया गया है, और ऑप्शन सी है ट्रोफोब्लास्ट जिसमें टेस्टोस्टेरोन दिया गया है, ऑप्शन डी है कार्पस ल्यूटियम जिसमें प्रोजेस्टेरोन दिया गया है। तो इनमें से जो सही मैच है, कार्पस ल्यूटियम के जरिए टेस्टोस्टेरोन का स्रावण नहीं होता है, इंडोमेट्रियम के एक कार्पस ल्यूटियम के जरिए नहीं बना हुआ होता है, ट्रोफोब्लास्ट जो होता है इसके जरिए टेस्टोस्टेरोन स्रावित नहीं होते हैं, कार्पस ल्यूटियम जो होता है इसके द्वारा प्रोजेस्टेरोन हार्मोन सिक्रेट होता है। तो इसलिए इसमें सही होगा option number D corpus luteum progesterone. Next question है, hormones secrete from the placenta at the time of parturition. Parturition के दौरान कौन सा हार्मोन प्लासेंटा के द्वारा रिलीज होता है? ऑप्शन ए है प्रोजेस्टेरोन, ऑप्शन बी रिलैक्सिन, ऑप्शन सी है इरेस्ट्रियल स्ट्रेडियल, ऑप्शन बी है डी है लैक्टोजेन। तो पार्टुरेशन के दौरान जो हार्मोन प्लासेंटा के द्वारा रिलीज होता है वो होता है रिलैक्सिन। तो इसलिए इसमें सही होगा option number B relaxin. Next question है, function of placenta includes. Placenta के कार्य शामिल हैं। ऑप्शन है exchange of substance between mother and foetus, option B है ultra filter, option C endocrine gland, option D all of the above. तो प्लासेंटा का जो कार्य है जिनमें इंक्लूड होता है ए माता से बच्चे के बीच में विभिन्न तरह तरीके के सबस्टेंस का, अल्ट्रा फिल्टर का भी काम करता है और एंडोक्राइन ग्लैंड्स का भी वर्क करता है। तो इसलिए इसमें सही होगा option number D all the above. Next question है, वायरल और bacterial infection of placenta is known as. Viral या बैक्टीरियल इन्फेक्शन प्लासेंटा का कहलाता है। ऑप्शन है syphilis, option B placentiasis, option C dermatitis, option D है अपेंडिसाइटिस। तो वायरल या बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन होता है प्लासेंटा का वो कहलाता है प्लेसेंटियासिस। तो इस लिस्ट में सही होगा option number B placentitis. Next question है, haemochorial placenta is found in. Haemochorial placenta पाया जाता है। ऑप्शन ए है man and monkey, option B है cat and camel, option C है लायन एंड टाइगर और ऑप्शन डी है जिराफ एंड हॉर्स। तो हीमोकोरियल जो प्लासेंटा होता है वो पाया जाता है मैन एंड मंकी में। तो इस लिस्ट में सही होगा option number A man and monkey.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, attachment of developing embryo to the wall of uterus, means जो डेवलप हो रहा, विकसित हो रहा होता है एम्ब्रियो जो कि यूट्रस वॉल से अटैच होता है वो कहलाता है। मीन्स जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होता है यूट्रस के वॉल से अटैच होता है उस वो कहलाता है, उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है implantation, option B ovulation, option C placentation, option D orientation. तो जिनमें जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होता है जो यूट्रस की वॉल से अटैच हो जाता है उस प्रक्रिया को कहा जाता है इम्प्लांटेशन। तो इसलिए इसमें सही होगा option number A implantation. Next question है, in chorionic placenta allantois is limited to. Chorionic placenta में एलांटोइस लिमिटेड होती है, ये मीन्स कहाँ तक सीमित रहती है? Option A chorionic villi, option B uterine wall, option C umbilical cord, option D yolk sac. तो कोरियोनिक प्लेसेंटा में एलांटोइस सीमित होती है मोस्टली अम्बिलिकल कॉर्ड तक। तो इसलिए इसमें सही होगा option number C umbilical cord. Next question है, in the in pig the placenta is, placent pig में प्लेसेंटा होता है। ऑप्शन है cotyledonary non deciduous, option B diffuse non deciduous, option C intermediate non deciduous, option D deciduous. तो पिग में जो प्लेसेंटा होता है वो होता है डिफ्यूज एंड नॉन डेसिडुअस। तो इसलिए इसमें सही होगा option number B diffuse non deciduous. Next question है, सिंडेस्मोकोरियल प्लेसेंटा लैक्स, सिंडेस्मोकोरियल प्लेसेंटा में नहीं होता है। ऑप्शन है chorionic epithelium, option B uterine connective tissue, option C uterine epithelium, option D chorionic allantoic mesoderm. तो सिंडेस्मोकोरियल प्लेसेंटा जो होता है जिनमें नहीं पाया जाता है यूटेराइन एपिथेलियम। तो इसलिए इसमें सही होगा option number C uterine epithelium. तो इस तरीके से आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।